Hi everyone, welcome to my channel. आज फिर से एक बहुत आसान सा Knitting pattern लेकर आई हूँ। इसको आप आ, किसी पर भी डाल सकते हैं, जेंट्स पर, लेडीज़ पर, बच्चों के sweater पर भी आप इसको डाल सकते हैं। और इसको बनाना बहुत ही इजी है, सिर्फ चार लाइंस का डिज़ाइन है, उल्टी सीधी फंदों में ही ये डिज़ाइन आपका बन जाएगा। तो इसके लिए आपको पाँच के मल्टीपल प्लस तीन फंदे करने होंगे, पाँच के मल्टीपल प्लस तीन। तो देखिए पहली लाइन है सीधी साइड में, इसमें हम क्या करेंगे कि चार फं सॉरी एक फंदा उतारेंगे और तीन फंदे हम एक, दो और तीन, तीन फंदे उल्टे बनाएंगे। धागा पीछे एक फंदा हम ऐसे ही उतारेंगे, फिर धागा अपनी तरफ, चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा पीछे करेंगे, एक फंदा हम ऐसे ही उतार देंगे, फिर धागा अपनी तरफ और चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर धागा बैक साइड में करेंगे और इस फंदे को हम ऐसे उतार देंगे। इसी तरीके से हम पूरी लाइन को कंप्लीट करेंगे। चार फंदे उल्टे और लास्ट बीच में एक फंदा ऐसे उतारेंगे, फिर चार फंदे उल्टे, एक, दो, तीन और चार, फिर एक फंदा हम उतारेंगे ऐसे और लास्ट में तीन फंदे आपके पास उल्टे आ जाएंगे, ये देखिए। फिर पलट लेंगे और पूरी लाइन को हम ऐसे उल्टा बनाएंगे। जो हमने फंदा उधर से उतारा है उसको हम यहाँ से भी उतारेंगे। देखिए ये तीन फंदे हमने बनाए और ये फंदा हमने उधर से उतारा है, इसको हम यहाँ से भी ऐसे उतारेंगे। फिर एक, दो, तीन, चार फंदे उल्टे और जो उतारा हुआ है इसको ऐसे, फिर एक, दो, तीन, चार, फिर जो उतारा है उसको ऐसे उतारेंगे, एक, दो, तीन, चार, ये इस फंदे को हम ऐसे उतारते हुए जाएंगे, एक, दो, तीन, चार, और इस फंदे को उतार देंगे, स्लिप करेंगे हम इस फंदे को ऐसे, फिर तीन फंदे लास्ट में डिज़ाइन के और एक एच का फंदा उल्टा बन जाएगा। आप देखिए इस लाइन में, देखिए तीसरी लाइन में एक, दो, तीन, चार फंदे हम सीधे बनाएंगे। एक फंदा हम, हमारा एच का है और तीन फंदे हमने और सीधे बना लिए और जो फंदा हमने उतारा था उसको हम ऐसे करके ऐसे करके सीधा बना देंगे ऐसे। फिर एक, दो, तीन, चार, चार फंदे बनाए। अब ये हमारा एच का फंदा है, देखिए ये हमारा वो फंदा है जो हमने उतारा है, देखिए ऐसे करके इसको बना देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, चार बनाए। अब जो फंदा हमने उतारा था उसको हम इस तरीके से, इस तरीके से बना देंगे। फिर चार फंदे सीधे, एक, दो, तीन, चार, और जो हमने उतारा था उसको ऐसे बना देंगे। फिर एक, दो, तीन, चार, उतारा हुआ फंदा ऐसे बनाएंगे और लास्ट के तीन फंदे सीधे बना देंगे ऐसे। तीन लाइन कंप्लीट हो गई हैं। उल्टी साइड की पूरी लाइन को उल्टा बना के कंप्लीट करेंगे। ये देखिए पूरी लाइन को हमने उल्टा बना के कंप्लीट कर लिया और ये चार लाइंस हैं आपके डिज़ाइन की। अब आगे आगे आप ऐसे बनाते हुए जाएंगे तो आपका डिज़ाइन आता हुआ जाएगा। तो फिर से देखिए एक फंदा उतारेंगे, पहली लाइन को रिपीट कर रही हूँ और तीन फंदे उल्टे बनाएंगे, एक, दो, तीन। एक फंदा ऐसे उतारेंगे और फिर धागा अपनी तरफ करके एक, दो, तीन, चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे। जो मैंने आपको कैलकुलेशन बताई वो उसमें ये फंदा भी आता है जो मैंने स्टार्टिंग में उतारा है। तो शुरू में आपके चार फंदे उल्टे होने चाहिए थे, मैंने उसमें से एक उतारा है और तीन को उल्टा बनाया है। तो आप उस हिसाब से अपने फंदे रख सकते हैं। एक, दो, तीन, चार उल्टे, धागा पीछे और ये ऐसे उतारा, फिर चार उल्टे, एक, दो, तीन, चार, फिर ये वाला उतारा, फिर अपनी तरफ किया और चार उल्टे। इसी तरीके से पहली रो को फिनिश करेंगे। लास्ट में आपके तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक, दो, तीन, और उल्टी लाइन को पूरा उल्टा ही बनाएंगे। ये पहली रो मैंने फिर से रिपीट करके दिखा दी है। बहुत ही इजी डिज़ाइन है और ये देखिए इस तरीके से आप बनाते हुए जाएंगे, ऐसे ये इसका लुक आएगा। तो फिर बनाइए डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताइए और पसंद आया होगा तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको मेरे आने वाले सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकें। मैं मिलूंगी आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।